Welcome to Vidyarthi Studio. नमस्ते to all my dear lovely students. आशा करते हैं आप बहुत अच्छे तरीके से मैथमेटिक्स में मेहनत कर रहे होंगे, साथ साथ बाकी सब्जेक्ट्स में भी मेहनत कर रहे होंगे। और आपकी मेहनत को और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए बच्चों हम लेकर आए हैं आपके लिए special one shot video series class 11th का। और आज हम शुरू करेंगे class 11 CBSE चैप्टर 4, जो कि है complex number and quadratic equation. और साथ में बच्चों हम आपको बता देते कि हमारी कोशिश रहेगी कि हम आपको कम से कम टाइम में इस One shot video को cover करें, और पूरी कोशिश ईमानदारी से हम सारे टॉपिक्स को cover करेंगे, कोई भी टॉपिक छोड़ेंगे नहीं as per your new syllabus. ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के हम शुरू कर देते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं कंटेंट्स टू बी कवर्ड, क्या टॉपिक्स हम cover करने वाले हैं बच्चों। Introduction, definition of complex number, representation of complex number, powers of iota, identity सीखेंगे Complex number की, मॉडुलस एंड कंजुगेट निकालना, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये चीज, Argand plane and polar representation, and last representation of modulus and conjugate on Argand plane. ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। इंट्रोडक्शन। तो यहाँ पर आप सबसे पहले ध्यान दे, दे दीजिएगा और कंट्रोल एस कर लीजिएगा। आयोटा, इसको हम बोलते हैं आयोटा, आई ओ टी ए। ठीक है, इसकी वैल्यू है रूट के अंदर माइनस वन। चलिए अब यहाँ पर हम साइड में थोड़ा सा आपसे डिस्कस करेंगे, जैसा कि क्लास टेंथ में आपने पढ़ा हुआ था, आपने कुछ इस तरीके का रियल नंबर सिस्टम पढ़ा था, जिसमें आपने क्या सीखा था कि रियल नंबर सिस्टम जो है टू पार्ट्स में क्लासीफाई किया हुआ था, एक था रैशनल, दूसरा था इररेशनल। और रियल में फिर आपने फर्दर किया हुआ था जैसे कि whole number, integer, natural number, ये सारी चीजें पढ़ी हुई थी। ठीक है, अब आज जो टॉपिक हम cover कर रहे हैं क्लास 11th में मोस्ट इंपॉर्टेंट वो है Complex number सिस्टम। तो हमारे नंबर सिस्टम एक और चीज ऐड हो जाएगी जो कि है Complex number सिस्टम। तो आज हम यहाँ जानेंगे कि आखिर इस सिस्टम की हमको रिक्वायरमेंट क्यों पड़ी बच्चों। ठीक है, तो उसके लिए हम सबसे पहले एक इक्वेशन लेंगे। Let suppose we have one equation x square minus nine equals to zero. Class tenth में आपने की है कुछ इस तरीके की इक्वेशन, ठीक है, जो कि क्वाड्रेटिक है, सिंपल इक्वेशन आपको दिखाई दे रही है। तो यदि आपसे बोला जाए कि इसके सॉल्यूशन फाइंड करिए, है ना, तो क्या करेंगे आप, कुछ इस तरीके से माइनस नाइन को राइट साइड शिफ्ट कर देंगे, तो ये हो जाएगा zero plus nine equals to nine. फिर क्या करेंगे आप, x equals to root over nine, और जब भी रूट लगाते हैं तो हम क्या कर देते हैं यहाँ पर दो साइन प्लस माइनस। आप जानते हैं कि रूट ओवर नाइन की वैल्यू क्या होती है, थ्री। तो दो सॉल्यूशन हो गए आपके पास में, या तो x की वैल्यू प्लस थ्री या फिर x की वैल्यू माइनस थ्री। यदि आप इस इक्वेशन में रखेंगे तो आपका राइट साइड जीरो हो जाएगा, यानी ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाएगी। अब इसी को बच्चों यदि हम थोड़ा सा चेंज कर दें, हम इसी इक्वेशन को बना देते हैं x square plus nine equals to zero. ठीक है, क्लास टेंथ में ऐसी इक्वेशन आती थी और जब आप इसको सॉल्व नहीं कर पाते थे तो आप लिख देते थे क्या चीज, नो सॉल्यूशन। ठीक है, तो कैसे कुछ इस तरीके से क्या करेंगे, x square equals to minus nine. अब आप खुद ही बताइए, आप क्या आप जानते हैं कि किसी नंबर का स्क्वायर करने पे माइनस नाइन आता हो? सोचिए ध्यान से, किसी नंबर का स्क्वायर करने पे माइनस नाइन आता हो। ये देखिए x equals to root over minus nine लग गया और साथ में प्लस माइनस, तो कोई ऐसा नंबर है क्या? नहीं है। ठीक है, तो इसी को एक्सपांड करने के लिए हमने क्या किया है, इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस, कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, root minus one multiply nine. ठीक है, और क्या हम ऐसा भी लिख सकते हैं, प्लस माइनस तो रहेगा ही, root minus one multiply root nine. तो ये जो रूट माइनस वन है, इसको मैथमेटिशियन जो यूलर हुए हैं उन्होंने बोला इसको आयोटा। ठीक है, और रूट नाइन को सॉल्व कर लेंगे, क्या आ जाएगा, थ्री। तो आपके पास में सॉल्यूशन आ गया। इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, प्लस माइनस थ्री आई या फिर थ्री आयोटा। आई पहले भी लिख सकते हैं, बाद में भी लिख सकते हैं। तो ये जो सिस्टम पढ़ रहे हैं इसको हम बोलते हैं Complex number सिस्टम, क्योंकि पहले क्लास टेंथ में आप इस तरीके के जब इक्वेशन रहते थे आप सॉल्व नहीं कर पाते थे, आप नो सॉल्यूशन लिख देते थे या नेगेटिव वैल्यू आती थी। ठीक है, तो इसको हमने एक्सपांड कर दिया और इसीलिए ये सिस्टम एग्जिस्ट में आया जिसको हम बोलते हैं Complex number सिस्टम। अब ये स्लाइड से देख लीजिए, रिकैप कर देते हैं। देखिए, when we come across such equation x square plus 1 equals to 0 या फिर x square plus 4 equals to 0, we found ourselves unable to solve this equation. क्यों? क्योंकि हम देखते हैं कि यदि x square plus 1 equals to 0 put करेंगे बच्चों तो आपको x square की वैल्यू माइनस वन मिलेगी। अब यदि स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या हो जाएगा, plus minus root inside minus one. ठीक है, और as we know there is no number in the real number system whose square is a negative number. Okay, so that's why to solve such type of problem there is another number system called complex number system. तो ये आयोटा का फंडा आपको क्लियर हो गया कि जहां पर रूट के अंदर माइनस वन को हम क्या ले लेंगे, आयोटा या फिर आई बोलते हैं। अब और डिस्कस करते हैं। तो ये समराइजेशन हो गया, knowledge tip about iota. I की वैल्यू रूट इनसाइड माइनस वन, ये याद रखना है। ये देखिए यूलर मैथमेटिशियन थे, first mathematician who introduce the symbol I, जिसको आयोटा रीड करते हैं for root over minus one. अब इसके साथ साथ एक और चीज जो आपको याद रखना है, ये इसको भी रीड कर लेते हैं। He also called this symbol as the imaginary unit. तो देखिए बच्चों अभी हमने क्या सीखा था सिर्फ इंट्रोडक्शन में, iota equals to root minus one. अब यदि आपको स्क्वायरिंग करने को बोला जाए तो स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आयोटा का स्क्वायर और ये रूट हट जाएगा, क्या आ जाएगा माइनस वन। तो ये चीज भी आपको याद रखना है। अब इसी माइनस वन को यदि आप लेफ्ट में ले आएंगे तो क्या हो जाएगा equation, iota square plus one equals to zero. ठीक है, तो ये प्रॉपर्टी जो लिखा था with property I square plus one equals to zero, that is I square equals to minus one. इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग इसको मैथमेटिशियन यूलर ने बताया हुआ है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। डेफिनेशन। अब Complex number सिस्टम को को हम लिखेंगे कैसे, होता क्या है, तो देखिए क्या डेफिनेशन है, a number consisting of real number and imaginary number. कितना सिंपल डेफिनेशन दिया है कि ऐसा नंबर जिसमें रियल नंबर भी हो और इमेजिनरी नंबर, उसको हम क्या बोलेंगे, Complex number. अब उसका फॉर्म क्या होगा, कुछ इस तरीके से, देखिए आप ए प्लस आयोटा बी, ठीक है, इसको कैपिटल जेड या स्मॉल जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके का। तो यहाँ पर एग्जांपल लिखें two plus iota three minus one plus i root three, इस तरीके से। और आगे हम इसके बारे में जानते हैं रिप्रेजेंटेशन। तो यही हमने डिस्कस किया, रिप्रेजेंटेशन यानी लिखेंगे कैसे, तो ये रहा small z equals to A plus iota B. अब ये चीज आपको जानना जरूरी है कि ये जो पार्ट है ए, ये क्या है, रियल पार्ट, ठीक है, और जिसको हम लिखेंगे कैसे, real R E bracket small Z. और ये जो बी पार्ट है इमेजिनरी के नंबर के साथ में, ये क्या है आपका इमेजिनरी पार्ट, इसको डिनोटेट करेंगे I am bracket Z, ठीक है। तो ये जो नंबर है ए, ये हो गया रियल नंबर, और ये जो आयोटा बी है ये हो गया इमेजिनरी नंबर। तो एग्जाम्पल यहाँ लिखा हुआ है। तो यहाँ पे यदि आपको पूछा जाए कि रियल पार्ट बताइए तो रियल पार्ट हो जाएगा टू, और इमेजिनरी पार्ट बताइए तो ये है इमेजिनरी नंबर और इसका इमेजिनरी पार्ट क्या हो जाएगा फाइव, ठीक है। अब ये नोट ध्यान दीजिएगा आप, टू Complex number, जैसे कि एक Complex number दिया है Z one equals to A plus iota B और Z two equals to C plus iota D. तो ये इक्वल कैसे, जब इक्वल होंगे तो क्या कंडीशन होगी कि रियल पार्ट को रियल पार्ट के इक्वल कर देंगे और इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट के, ठीक है। तो ए इक्वल्स टू सी आ जाएगा और इमेजिनरी पार्ट आपका बी इक्वल्स टू डी, ये याद रखिए, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर बेस्ड हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं आपके NCERT का ही। यहाँ देखिए दिया हुआ है if four x plus iota bracket three x minus y equals to three plus iota minus six दिया, ये दोनों इक्वल हैं, where x and y are real numbers, then we have to find the value of x and y. तो हम जानते हैं कि यदि z one equals to z two होगा, दो Complex number इक्वल हैं, तो उनका रियल पार्ट रियल पार्ट के इक्वल होगा, यानी a equals to आपका बी होगा और imaginary part C equals to D होगा। तो रियल पार्ट क्या है बच्चों, ये रहा फोर एक्स और यहाँ का रियल पार्ट क्या है थ्री, ठीक है। इसको सॉल्व किया तो एक्स की वैल्यू बच्चों क्या मिल गई आपको, थ्री बाय फोर। इसी तरीके से हम इमेजिनरी पार्ट को सॉल्व करेंगे और वाई की निकालेंगे। तो यहाँ क्या दिया हुआ है, three x minus y is equals to, यहाँ पर क्या दिया इमेजिनरी पार्ट माइनस सिक्स। अब इसको सॉल्व कर लीजिए तो यहाँ हम एक्स की वैल्यू रख देंगे बच्चों, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, three multiply three by four minus y equals to minus six. इसको और फर्दर सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा nine by four minus y equals to minus six. इसको हम और सॉल्व कर लेते हैं तो ये आ जाएगा minus y equals to minus six minus nine by four. इसको एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम क्या आ जाएगा फोर, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर ये आ गया minus nine, minus minus plus, solve करने पे कितना आ जाएगा minus thirty three on four. ये minus y equals to minus minus cancel हो गया, तो वाई की वैल्यू आ गई positive thirty three upon four. I hope ये क्लियर हो गया होगा बच्चों आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज हम सीखने वाले हैं, पावर्स ऑफ आयोटा। तो केस फर्स्ट हम लेंगे बच्चों क्या चीज, पॉजिटिव इंटीग्रल और पावर्स ऑफ आई, यानी आयोटा की पावर पॉजिटिव। देखिए यहाँ पर साइड में आयोटा की पावर टू है, आयोटा की पावर थ्री है, आयोटा की पावर फोर फाइव सिक्स, ठीक है, पॉजिटिव पावर है। तो इनकी क्या वैल्यूज आएंगी, तो ये आपको याद करने की जरूरत नहीं, कुछ याद हो जाएंगी और भूल जाएंगे तो आप इजीली बना सकते हैं। बस आपको ये चीज याद होनी चाहिए। पहली ये आयोटा की वैल्यू रूट इनसाइड माइनस वन, जब आप स्क्वायर कर देते हैं तो आपको क्या मिलता है, I square equals to minus one. बस ये दो चीज याद रखिएगा माइनस, बाकी आप आयोटा की कितनी भी पावर निकालनी हो आप बना सकते हैं। तो ये हम बता देते हैं साइड में कैसे बनाते हैं बच्चों, ठीक है। जैसे लेट सपोज आपको आयोटा की पावर क्या निकालना है, थ्री, ठीक है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, आयोटा की पावर टू मल्टीप्लाई आयोटा लिख सकते हैं, ठीक है। अब आयोटा की पावर टू की वैल्यू आपको मालूम है बच्चों क्या होती है, माइनस वन, और माइनस वन का आयोटा के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस आयोटा, ठीक है। इसी तरीके से हम यहाँ पर लेट सपोज आपको आयोटा की वैल्यू, आयोटा की पावर फोर निकालना है, तो आप जानते हैं इसको क्या लिख सकते हैं, आयोटा की पावर टू का होल स्क्वायर, या फिर आयोटा की पावर टू इंटू आयोटा की पावर टू, टू टाइम्स लिख देते तो भी वही होता। तो आयोटा की पावर टू की वैल्यू आपको मालूम है, याद हो चुकी होगी, माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर करेंगे बच्चों तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा वन। तो ये भी अब आपको इस याद हो जाना चाहिए माइंड में, आयोटा की पावर फोर इक्वल्स टू वन।
ये तीन चीजें, एक आयोटा की value root minus one, iota square की value minus one, iota four की वैल्यू वन, ठीक है। अब आयोटा फोर की जैसे निकालना है बच्चों, फाइव की सॉरी, तो क्या करेंगे आप इसको आयोटा की पावर फोर मल्टीप्लाई आयोटा ऐसा लिख सकते हैं, है ना। ये क्लास एट का रूल लग गया, बेस सेम पावर एड, तो यहाँ पर पावर क्या है वन, फोर प्लस वन। अब आयोटा की पावर फोर की वैल्यू कितना है वन, और वन को आयोटा के साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ गया आयोटा। अब ये याद रखिएगा आपको आयोटा की वैल्यू रूट माइनस वन नहीं लिखनी, ये अंडरस्टूड है, ठीक है, क्योंकि Complex number पढ़ रहे हैं तो आयोटा वहां शो होना चाहिए बच्चों, ठीक है। नहीं तो आप बोल सकते थे कि सर जब आयोटा आ रहा तो यहाँ रूट माइनस वन रख दीजिए, तो नहीं रखना आपको, आयोटा ही आपको कंसिडर करना है, ठीक है। इसी तरीके से आई सिक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं आप, देखिए यहाँ पर स्क्रीन पे I four into I to the power two, ठीक है। आयोटा फोर की पावर होती है वन और आयोटा टू की पावर होती है माइनस वन, ये रख दिया आपने तो सॉल्व होकर कितना आ गया माइनस वन। अब एक इंपॉर्टेंट चीज, यहाँ जो नोट लिखा हुआ है पूरे यूट्यूब पर आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है, ये एज पर माय एक्सपीरियंस जो हमको है, हमने अनुभव किया यहाँ पे शेयर कर दिया आपके साथ में, कि आयोटा की जो पावर्स होंगी बच्चों, चाहे पावर पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव, जैसे ये हम केस अभी पॉजिटिव की डिस्कस कर रहे हैं, इसके बाद नेगेटिव का भी डिस्कस करेंगे। तो दो चीज, इवन पावर यदि आयोटा की होगी तो उसका आंसर क्या आएगा, या तो माइनस वन होगा या फिर वन, और यदि आयोटा की पावर ऑड होगी तो उसका आंसर या तो माइनस आई होगा या फिर आई। वेरीफाई करें, देख लीजिए। सबसे पहले हम देखेंगे इवन पावर, तो इवन पावर के लिए कितना है, माइनस वन या वन, ये देखिए ये रहा इवन, इसके लिए देखिए, ठीक है। अब ऑड का देख लीजिए, ऑड में क्या आना चाहिए था, माइनस आई या फिर आई आ रहा है, क्लियर है, और ये इवन था तो ये आ गया माइनस वन, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो इससे आपको एक जस्ट वेरिफिकेशन हो जाएगा, कभी भी कोई क्वेश्चन कर रहे हैं कि आपका आंसर गलत तो नहीं आ रहा। अब नेगेटिव पावर सीखेंगे, negative integral powers of I कैसे फाइंड करते हैं बच्चों। तो यहाँ देखिए, लेट सपोज यदि x की पावर, सॉरी आई की पावर कितना है वन, यानी आयोटा की पावर माइनस वन, तो यहाँ याद रखिएगा बच्चों कि आयोटा की पावर माइनस वन यदि है तो आप क्या करेंगे, इसको कुछ इस तरीके से करेंगे वन अपॉन आयोटा, राइट। अब ध्यान रखिएगा जब भी डिनोमिनेटर में पावर ऑड होगी तो हम उसको इवन बनाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर ऑड यानी कि वन पावर है, तो वन को टू बनाने के लिए क्या करेंगे, इवन बनाने के लिए एक आई से अप एंड डाउन मल्टीप्लाई। ये कुछ इस तरीके से जैसा आप रेशनलाइजेशन करते थे क्लास नाइन्थ में, है ना, कि नीचे आप इरेशनल पार्ट नहीं बनने देते, इसी तरीके से नीचे आपको आयोटा खत्म करना है तो हम क्या करेंगे, आयोटा से up and down multiply. But हम ये देखते हैं कि क्या है, यहाँ पर एक आयोटा था, इसको खत्म करने के लिए एक आयोटा चाहिए, क्यों, क्योंकि आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती। अब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आयोटा और यहाँ आ जाएगा आयोटा का स्क्वायर। तो ये वैल्यू हो गई बच्चों आयोटा, और नीचे आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, ठीक है।
तो आपका आंसर आ गया माइनस आयोटा। और देख सकते हैं रूल भी बिल्कुल फॉलो हो रहा है कि जो ऑड पावर होंगी उनका आंसर क्या आएगा, माइनस आई या फिर आई। अब नेक्स्ट देखिए इवन, जब इवन हो कुछ नहीं करना, सिंपली लिख दीजिए आयोटा की पावर यदि माइनस टू दिया है तो सिंपली डिनोमिनेटर में आके पावर पॉजिटिव हो जाती है और वैल्यू रख दीजिए। आयोटा की पावर टू की वैल्यू आपको मालूम है माइनस वन, तो आंसर आ गया माइनस वन, ये देखिए, ठीक है। अब इसी तरीके से आयोटा की पावर माइनस थ्री निकालना है बच्चों, तो यहाँ देखिए सबसे पहले आप लिखेंगे वन अपॉन डिनोमिनेटर में पावर पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है, जैसे ही रेसिप्रोकल किया और ये हो गया। अब यहाँ पर पावर ऑड है तो उसको इवन बनाने के लिए क्या करेंगे, एक आई से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इवन हो जाएगा। अप एंड डाउन हमने क्या किया, आयोटा से मल्टीप्लाई, तो ऊपर हो गया आयोटा, नीचे आ गया आयोटा की पावर फोर, और आयोटा की पावर फोर की वैल्यू अब आपको याद हो चुकी होगी जो कि होती है वन, तो आंसर आ गया आयोटा, ठीक है। सेम इसी तरीके से आयोटा की पावर माइनस फोर को आप फाइंड कर सकते हैं। तो आपको एक वैल्यू ये याद होनी चाहिए, एक ये याद होनी चाहिए, और दूसरा आयोटा की पावर फोर जो कि होती है वन, ये कंट्रोल एस कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए ये रूल देखिएगा, ये जो रूल हमने लिखा है एक्सपीरियंस, ये हम सभी जगह फॉलो होगा, आप वेरीफाई करते जाइएगा कि जो ऑड नंबर हो, ऑड पावर्स होंगी उसकी आंसर माइनस आयोटा या फिर पॉजिटिव आयोटा आएगा। देख लीजिए इसमें ये ऑड है तो इसमें आएगा, ठीक है, फिर ये रहा ऑड, इसमें आयोटा, और ये जो आपके इवन है इसमें क्या आ गया माइनस वन या फिर वन, ठीक है। आगे बढ़ते तो इन जनरल हम किसी भी इंटीजर के लिए निकालना हो तो आपको ये याद रखना है कि आई की पावर फोर के मल्टीपल हो, फोर के यानी फोर में वन का मल्टीप्लाई, टू का मल्टीप्लाई, किसी का मल्टीप्लाई, तो उसकी वैल्यू क्या लेनी है वन, क्योंकि आई की पावर फोर जो होती है वो वन होता है, ठीक है। तो सपोज आई की पावर फोर के प्लस वन है, प्लस वन यानी कि फोर का मल्टीपल तो हो बट रिमाइंडर वन आ रहा हो, जैसे कि लेट सपोज नाइन है, आई की पावर बच्चों नाइन है, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं आई की पावर एट प्लस वन, ऐसा भी लिख सकते हैं, या फिर हम इसको लिख सकते हैं आयोटा की पावर एट इंटू आयोटा लिख सकते हैं, ठीक है। तो इतना जो पार्ट है ये क्या हो गया, फोर का मल्टीपल है, हम इसको लिख सकते थे आयोटा की पावर फोर होल पावर टू, ठीक है, और ये हो गया आयोटा। तो इसकी वैल्यू क्या हो गई, वन का स्क्वायर वन और इंटू आयोटा, तो क्या आ गया आयोटा, ठीक है। तो ये हमने एक केस बता दिया, ऐसी बाकी केस निकाल सकते हैं। आयोटा की पावर फोर के जब टू रिमाइंडर हो, जैसे कि टेन ले लेते तो क्या आ जाएगा, इसकी वैल्यू तो हो गई आपकी वन और आई स्क्वायर की वैल्यू रख दीजिए माइनस वन, तो आंसर आ गया माइनस वन, ठीक है। थ्री है तो फोर के इंटू आई टू की पावर आई की पावर थ्री, तो ये आयोटा की पावर फोर के वन रहेगा, आयोटा की पावर थ्री को हम क्या लिखते हैं माइनस आई, ये आंसर आ गया, ठीक है। और देखिए आप फिर से वही रूल यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है जो हमने यहाँ लिखा हुआ है, इवन पावर्स, इवन पावर्स में क्या आएगा माइनस वन या वन, तो यहाँ देखिए ये इसको भूल जाइए, वन हो गया, जो रिमाइंडर वो देखिए, तो रिमाइंडर कितना आई की आयोटा की पावर टू, यानी इवन है तो पावर आंसर क्या आएगा, माइनस वन या वन, तो देख लीजिए माइनस वन। और जहां पर ऑड होगा, जैसे कि ये फर्स्ट केस में रिमाइंडर ये प्लस वन और प्लस थ्री है, तो यहाँ पे इनका आंसर माइनस आयोटा या फिर आयोटा, ठीक है। अब जैसे सपोज आपको आयोटा की पावर सेवनटीन निकालना था, तो आयोटा की पावर सेवनटीन को आप क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं आयोटा की पावर सिक्सटीन प्लस वन, ठीक है। और नहीं आता तो सिंपली सेवनटीन को डिवाइड करके देख लीजिए, ठीक है। अब आयोटा की पावर सिक्सटीन है, फोर का मल्टीपल है, तो क्या हो गया, ये आयोटा की पावर फोर और होल पावर हमने फोर लिख दिया, और ये आयोटा की पावर वन, ठीक है। तो ये हो गया आपका वन इंटू आयोटा, तो आंसर आ गया आयोटा। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसको ध्यान दीजिएगा जो लिखा हुआ है यहाँ बच्चों, एडिशन, यहाँ पे एल्जेब्रा ऑफ Complex number, चाहे हम एडिशन करें, सब्ट्रैक्शन करें यानी डिफरेंस, या फिर मल्टीप्लिकेशन करें या डिवीजन करें, ठीक है, किसी दो Complex number का, तो आपको रिजल्ट क्या मिलेगा, एक Complex number मिलेगा। तो ये चीज हम ज्यादा डिस्कस करने वाले नहीं है, आपके NCERT में देख लीजिएगा, जो आगे इससे रिलेटेड प्रॉपर्टी आएंगी कि closure property, commutative property, associative, जो भी प्रॉपर्टी है उनको NCERT से देख लीजिएगा, ठीक है। आगे आइडेंटिटीज ऑफ Complex number, तो ये भी हम स्किप कर सकते हैं, जल्दी से देख लीजिए। यहाँ पर ये दो Complex number में होल का स्क्वायर लगा दिया, ये कुछ वैसे ही जैसे कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी होती थी। क्या होती थी ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B. बस यहाँ पे ए और बी की जगह क्या आ गए, Complex number आ गए। तो जेड वन का स्क्वायर प्लस जेड टू का square plus two times Z one into Z. Same इसी तरीके से ये आइडेंटिटी भी आपको याद होगी, हम स्किप करना चाहेंगे जल्दी से, ठीक है, ताकि आपका टाइम बच जाए। ए प्लस बी का होल क्यूब की भी आइडेंटिटी आपको मालूम होगी, बहुत easy, A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square, same as A minus B का होल क्यूब, और यहाँ पर A square minus B square. तो ए और बी की जगह यहाँ पर Complex number है जेड वन जेड, ठीक है। तो इसको अच्छे से लिखकर देख लीजिएगा, I hope ये आपको क्लियर होगा, ठीक है। चलिए अब एक क्वेश्चन लेते हैं, express the following in the form A plus B I. तो हमको आई बी या बी आई, ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है जो हमने सीखा था, इसके फॉर्म में हमको कन्वर्ट करना है। तो फर्स्ट पार्ट देखिए, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे फर्स्ट वाले पार्ट में बच्चों, सबसे पहले नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई करिए, तो माइनस फाइव को आप वन अपॉन एट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। और साथ में आयोटा पार्ट को आयोटा, आई को आई से, तो आई को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, आयोटा स्क्वायर। ये सॉल्व किया तो आपका आंसर आ गया माइनस फाइव बाई एट, और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, ठीक है, माइनस वन और ये माइनस फाइव कितना हो जाएगा प्लस, ये आ गया प्लस फाइव बाई एट। अब आपको लिखना है ए प्लस बी आई के फॉर्म में बच्चों, तो इसको क्या कर देंगे, कन्वर्ट कर देंगे, यानी ए पार्ट विदाउट आई वाला पार्ट क्या हो गया, रियल पार्ट, तो ये आ गया five by eight plus imaginary part नहीं है तो आप इसको क्या लिख देंगे, जीरो आयोटा, हो गया। अब ऐसी सेकंड वाला कर लीजिए, तो सेकंड वाला करिए, सबसे पहले आयोटा ही हम कर लेते हैं। चलिए तो यहाँ पर पहले नंबर लिख देते चलिए, तो नंबर क्या है, टू है आपके साथ में, ठीक है, और यहाँ पर क्या है, माइनस वन अपॉन एट का क्यूब, माइनस वन अपॉन एट का क्यूब, और साथ में यहाँ पे है माइनस आयोटा और टू आयोटा, और ये जो आई का क्यूब है ये हम बाहर लिख लेते हैं यहाँ पर आई का, ठीक है, इमेजिनरी पार्ट को अलग कर दिया, नंबर को अलग कर दिया बच्चों। तो ये क्या आ जाएगा यहाँ पर, ये आपका टू मल्टीप्लाई माइनस की पावर ऑड है तो माइनस बाहर आ जाएगा और नीचे आ जाएगा कितना बच्चों, one upon eight multiply eight multiply eight. और यहाँ देखिए ये माइनस लगा हुआ है, ठीक है, ये माइनस वन लिख देते हैं, चलिए हम मल्टीप्लाई करके ये बाहर कर दिया, और साथ में आयोटा की पावर काउंट करिए कितना हो गया, वन, ये टू और ये थ्री, ठीक है, टोटल कितना आ गया आयोटा की पावर फोर, या फिर इसको कर लीजिए थ्री ओ वन कितना हो गया, फोर हो गया, तो ये आयोटा की पावर फोर और ये इंटू आयोटा लिखा रहने दिया, और ये माइनस वन हमने यहाँ लिख दिया इसका, ठीक है, कैंसिल करिए, टू वन जा टू फोर जा। अब ये देखिए ये दोनों माइनस माइनस क्या हो गया बच्चों, प्लस हो गया, तो ये आ गया ऊपर वन अपॉन, इनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, एट एट जा सिक्सटी फोर इंटू फोर, ठीक है, इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई फोर, तो ये कितना आ जाएगा आपका सिक्सटीन, टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है, और साथ में आयोटा की पावर फोर रखेंगे तो बच्चों क्या आ जाएगा, ये पॉजिटिव वन, ठीक है, और आयोटा की वैल्यू क्या होती है, सिर्फ आयोटा, रूट वाली नहीं रखनी है, तो ये आपके पास आंसर आ गया one upon two fifty six iota, ठीक है। अब इसको आपको लिखना है स्टैंडर्ड फॉर्म में, तो क्या लिख देंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रियल पार्ट नहीं है, आई वाला ही पार्ट है, तो रियल पार्ट हो गया जीरो, ठीक है, plus one upon two fifty six iota. Clear है कैसे सॉल्व करना है, रियल पार्ट को रियल पार्ट वाले को सॉल्व कर लो, इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट को, ठीक है, यानी पहले हमने रियल पार्ट यानी नंबर नंबर ले लिया और फिर आयोटा। आई होप ये क्लियर हो गया होगा अच्छे से आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब इसी तरीके से हम यहाँ पर बस जस्ट आपको हिंट देंगे, ए माइनस बी का होल क्यूब की आइडेंटिटी लगा सकते हैं आप, क्या होता है ए क्यूब, ठीक है, minus B cube minus three A B bracket में ए माइनस बी। यदि आप ये ब्रैकेट ओपन कर देते हैं तो आपकी आइडेंटिटी क्या बन जाती थी, A cube minus B cube minus three A square B, इसका मल्टीप्लाई किया, फिर बाद में इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो ये minus minus plus three A B, ठीक है। इनके बेस पर आप एक्सपांड कर दीजिएगा। तो यहाँ हम आपका टाइम बचाने के लिए सॉल्यूशन पार्ट पर आ जाते हैं। देखिए ये आपने इसको सॉल्व किया बच्चों, तो ये आ गया फाइव का क्यूब, ये बिल्कुल फर्दर सॉल्व कर लेंगे। यहाँ आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी, आई क्यूब की वैल्यू आपको आई मिल जाएगी, ठीक है। तो सॉल्व करके कुछ इस तरीके से आएगा। फिर लाइक टर्म को लाइक टर्म से ऐड कर दीजिए, जैसे कि ये नंबर वाला पार्ट, ठीक है, नंबर वाले पार्ट से ऐड हो जाएगा। तो 125 माइनस 135 कितना आ जाएगा, माइनस टेन। और ये इमेजिनरी पार्ट माइनस टू ट्वेंटी फाइव और प्लस ट्वेंटी सेवन आई करेंगे तो आ जाएगा माइनस वन नाइनटी एट आई, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, modulus and conjugate of complex number. तो ये आप देख सकते हैं, लेट हमने एज्यूम कर लिया कि z equals to a plus iota b एक Complex number है। तो जब मॉडुलस निकालना पड़ेगा बच्चों तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पे मॉडुलस का साइन बना दीजिएगा z के बाहर पैरेलल लाइंस टाइप, और ये अंडर रूट में ले लेंगे आप a square plus b square real part, और ये imaginary part, imaginary part means other than i, तो ये बी का स्क्वायर। कंजुगेट पूछा जाएगा तो क्या करना है, सिंपली सिंबल जेड की जगह क्या कर देंगे आप, जेड बार, इस तरीके से, ठीक है। और जो Complex number यदि a प्लस आयोटा बी दिया था तो आपका कंजुगेट क्या हो जाएगा, a माइनस आयोटा बी। और यदि complex number a minus iota b होता तो कंजुगेट क्या हो जाता, a प्लस आयोटा बी। यानी आपको सिर्फ चेंज क्या करना पड़ता है, साइन, ये याद रखिएगा, ठीक है। Multiplicative inverse of the non zero complex number, यानी किस तरीके से हम Complex number का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड कर सकते हैं। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्लास एट में भी आपने पढ़ा है बच्चों, एक बार हम रिकॉल कर देते हैं कि लेट सपोज आपके पास एक नंबर है रैशनल नंबर टू बाय थ्री, तो आपको बोला जाए कि इसमें क्या मल्टीप्लाई करेंगे ताकि रिजल्ट वन आ जाए, तो आप बोलेंगे कि सर इसमें थ्री बाय टू मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है, और ये कैंसिल हो गया तो आंसर क्या आ जाएगा, वन, ठीक है। इसी तरीके से हम नॉन जीरो Complex number यानी जीरो बस ना हो, ठीक है, यदि आयोटा वाला पार्ट जीरो हो जाएगा तो फिर वो रियल नंबर ही रहेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, नॉन जीरो Complex number का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स सीखेंगे, और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि ये जो Complex number जेड और जो आंसर निकल कर आया उनको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, वन। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका आंसर क्या आया था, ये पार्ट, ठीक है। तो जब ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा। तो पहले हम ये एक्सप्लेन कर दें, फिर हम ये बताएंगे आपको।
ये फॉर्मूला आप साइड में देख सकते हैं, ठीक है। क्या देख रहे हैं यहाँ पे फॉर्मूला आप, ये रहा formula. Z inverse multiplicative inverse निकालने के लिए क्या यूज करेंगे, कंजुगेट ऑफ जेड न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मॉडुलस ऑफ जेड का स्क्वायर। तो ये बना कैसे, ये देखिए, स्टार्टिंग में हमारे पास एक Complex number था z equals to a plus iota b, ठीक है। तो यदि जेड इनवर्स निकालना तो हम क्या लिख देंगे, वन अपॉन जेड। ये क्लियर है बच्चों, ये हमने लिख दिया। अब क्योंकि हमको आयोटा पार्ट रिमूव करना तो हम क्या करेंगे, इसके जस्ट साइन चेंज करके मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी ए माइनस आयोटा बी से मल्टीप्लाई। तो उसके लिए मैथ्स में रूल होता है कि जो आप डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर रहे हो वही आपको न्यूमरेटर में भी करना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, देखिए ए माइनस आयोटा बी से अप एंड डाउन मल्टीप्लाई, तो वन का मल्टीप्लाई किया ए माइनस आयोटा बी से, तो आपके पास आ गया numerator a minus iota b, और डिनोमिनेटर में देखिएगा ये a plus b a minus b कुछ इस तरीके के फॉर्म में, तो क्या हो जाएगा a square minus b square, और बी की जगह क्या है यहाँ पे आयोटा बी आयोटा बी। इतना क्लियर है। न्यूमरेटर में कोई चेंज नहीं। अब डिनोमिनेटर में देखिए, डिनोमिनेटर में a square as it is, minus के बाद में ये आई बी का होल स्क्वायर है तो आयोटा का स्क्वायर लिख लिया पहले और बी का स्क्वायर, ठीक है। अब बच्चों आप जैसे सीखा है आपने कि आयोटा स्क्वायर की जो वैल्यू होती है ये माइनस वन होती है, तो ये वाली वैल्यू आपने यहाँ पर रख दी और b square as it is. अब ये देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, डिनोमिनेटर माइनस माइनस प्लस हो गया और ये न्यूमरेटर एज इट इज चल रहा है, तो आपके पास ये क्या आ गया ए माइनस आयोटा बी और ये हो गया a square plus b square. तो ए माइनस आई बी को हम क्या बोलते हैं, साइन चेंज किया जिसको कंजुगेट, अभी सीखा था हमने, ठीक है, साइन चेंज कर दिया, इसको हमने बोल दिया जेड बार। और ये a square plus b square क्या है, आपने जो मॉडुलस सीखा था, मॉडुलस क्या था, square root of a square plus b square. अब यदि आपका स्क्वायर कर देंगे बोथ साइड तो स्क्वायर रूट हट जाएगा, तो ये रहा, इसलिए आपका ये फॉर्मूला आ गया, ठीक है। ये हम सारा क्लियर कर देते हैं, आप एक बार और अच्छे से स्क्रीन पर देख सकते हैं, क्लियरली आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। और जैसा कि हमने बोला था कि यदि आप इसके रिजल्ट को स्टार्टिंग के नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट वन आ रहा होगा। देखिए आप ए प्लस आई बी को इस वाले पार्ट से बच्चों जब मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट मल्टीप्लाई होगा, कुछ इसी तरीके का है, है ना, डिनोमिनेटर में जैसा था वैसे न्यूमरेटर में बन गया। इसको आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी क्या आ जाएगा, a square plus b square, और डिनोमिनेटर में भी यही था a square plus b square, जो कि रिजल्ट क्या दे देगा, वन। क्लियर। चलिए अब एक एग्जांपल ले लेते हैं। आपको क्या दिया है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करना है टू माइनस थ्री आई का। तो बच्चों हम जानते हैं formula z inverse is equals to क्या होता है, z conjugate upon modulus of z का स्क्वायर। और जेड कंजुगेट मीन्स क्या हो जाएगा, जेड हमारे पास क्या है, टू माइनस थ्री आयोटा, ठीक है। तो आपके पास में जेड बार यानी कंजुगेट क्या हो जाएगा, टू प्लस थ्री आयोटा, और मॉड्यूलस ऑफ जेड का स्क्वायर निकालना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, simply A square plus B square. तो ए क्या है बच्चों, ए हो गया आपके पास में टू और बी हो गया आपके पास में माइनस थ्री, तो ये टू का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर, ठीक है बच्चों। तो ये आप सॉल्व कर लीजिए, कितना आ जाएगा, ये आपका, आपका आ गया टू स्क्वायर, सॉल्व किया आपने तो ये आ गया फोर और माइनस थ्री का स्क्वायर किया तो कितना आ गया नाइन, जो कि हो गई four plus nine equals to thirteen. अब ये वैल्यू रख दीजिए तो Z inverse is equals to आपके पास आ जाएगा, जेड कंजुगेट दिया हुआ है टू प्लस थ्री आयोटा और जेड मॉडुलस जेड का स्क्वायर कितना था, ये आपका आंसर हो गया। और आप चाहें तो इसको सेपरेट भी कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, two upon thirteen plus three upon thirteen iota, ये हो गया ए प्लस बी आई के फॉर्म में। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन देखिए एग्जाम्पल सिक्स, इनको आपको ए प्लस आयोटा बी के फॉर्म में करना है बच्चों। तो ये फर्स्ट वाले पार्ट को हम सॉल्व करते हैं, यहाँ दिया हुआ है फाइव, एक मिनट ये क्लियर कर दें हम, five plus root two iota, denominator में दिया है one minus root two iota. तो इसको हम क्या करेंगे, इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर देना जब भी डिनोमिनेटर को रिमूव करना है, ठीक है, आयोटा से। तो ये one minus root two i का कंजुगेट क्या हो जाएगा, one plus root two iota, denominator में भी आ गया one plus root two iota. अब सॉल्व कर दीजिए, तो न्यूमरेटर में देखिए अलग अलग टर्म है, तो सिंपली पहले फाइव को मल्टीप्लाई करिए one plus root two i से, ठीक है। तो डिनोमिनेटर में पहले हम लिख देते हैं A minus B A plus B का स्क्वायर आ रहा है, तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर, ये आ गया वन का स्क्वायर, ठीक है, माइनस आपके पास क्या आ जाएगा बी का स्क्वायर, ए ये रूट टू का स्क्वायर। अब न्यूमरेटर में देखिए फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे पूरे से तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा five plus five root two iota. फिर ये रूट टू आयोटा का मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे में तो क्या आ जाएगा, पहले आ जाएगा रूट टू आयोटा, ठीक है, और आगे रूट टू आयोटा का रूट टू आयोटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, रूट टू का टू हो जाएगा और आयोटा का स्क्वायर हो जाएगा।
इसको और फर्दर सॉल्व कर देते हैं तो ये आ जाएगा आपके पास नंबर वाला पार्ट अकेला, ठीक है। अब ये दोनों क्या हो गए, लाइक टर्म हो गए बच्चों, तो ये क्या आ जाएगा फाइव प्लस, ये हो जाएगा five plus one six root two iota, और यहाँ आयोटा की वैल्यू रख दीजिए आप क्या, माइनस वन, ये माइनस टू ही हो गया, और नीचे क्या आ गया आपके पास में वन माइनस टू। इसको और फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये देखिए फाइव माइनस टू हो गया, क्या आ गया three plus six root two iota, और नीचे क्या आ गया, ये आ गया माइनस वन, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। चाहे तो आप माइनस बाहर से कॉमन ले लीजिए, ऊपर से तो कैंसिल हो जाएगा। अब सेकंड वाला पार्ट देखिए, ये दिया आपको बच्चों क्या, आयोटा की पावर माइनस थर्टी फाइव। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करने के लिए आपको सिंपली हम क्या करेंगे, वन अपॉन आयोटा की पावर थर्टी फाइव लिख देंगे, ठीक है। अब इसको इवन बनाना तो हमने बोला था क्या करेंगे, थर्टी फाइव को थर्टी सिक्स बनाने के लिए एक आयोटा से मल्टीप्लाई अप एंड डाउन। तो ये क्या बन गया न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में आ गया बच्चों आयोटा, और डिनोमिनेटर में आ गया आयोटा की पावर थर्टी सिक्स। अब ये इवन हो गया, क्लियरली फोर का मल्टीपल है, फोर नाइन जा, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, तो ये आ गया आयोटा आंसर। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम देख लेते हैं कैसे करना है, ठीक है। Three plus iota root five, then three minus iota root five, और नीचे दिया है root three plus root two iota minus root three minus iota root two, ठीक है। तो न्यूमरेटर में बच्चों देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, simply a plus b a minus b, तो a square minus b square लगा देंगे हम, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा आपके पास में, एक मिनट, हम्म, तो ये हम डायरेक्ट लिख देते हैं, थ्री का स्क्वायर क्या आ जाएगा नाइन, ठीक है, माइनस आयोटा रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो आयोटा का भी स्क्वायर हो जाएगा और रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, ठीक है। और यहाँ पर आपका रूट थ्री का रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो ये आ जाएगा थ्री, रूट थ्री का मल्टीप्लाई, अच्छा सॉरी यहाँ ध्यान दीजिएगा डिनोमिनेटर पार्ट में बच्चों मल्टीप्लाई नहीं करना है, क्या करना है आपको सिंपली ब्रैकेट ओपन कर देना है। तो देखिए रूट थ्री ये लिख देते हैं, root three plus Root two iota minus root three, और ये माइनस माइनस प्लस, और ये आई रूट टू या आयोटा रूट टू को हम लिख देते हैं रूट टू आयोटा, बात एक ही है। तो ये देखिए ये कैंसिल हो गया आपका पार्ट, कौन कौन सा, ये नंबर वाला पार्ट कैंसिल हो गया, ठीक है। अब आपके पास क्या आया सॉल्यूशन में, आपके पास में आया ये आप आयोटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो नाइन प्लस फाइव करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टीन, ठीक है। नाइन प्लस फाइव कितना हो जाएगा आपके पास, फोर्टीन। और यहाँ देखिए क्या आ गया, root two plus root two i, यानी क्या हो गया, टू रूट टू आई, ठीक है। अब ये कैंसिल कर दीजिए, टू वन जा टू सेवन जा, तो आपके पास आ गया answer seven upon root two iota. अब आपको मालूम है कि डिनोमिनेटर से आयोटा खत्म करना पड़ेगा स्टैंडर्ड फॉर्म के लिए, तो हम क्या करेंगे, या तो रूट टू आयोटा से मल्टीप्लाई कर दीजिए या सिर्फ आयोटा से कर दीजिए, ठीक है। तो हम चलिए रूट टू आयोटा से मल्टीप्लाई करते हैं, रूट टू आयोटा से अप एंड डाउन मल्टीप्लाई कर दिया, तो देखिए क्या आ गया बच्चों, ऊपर आ गया हमारे पास में सेवन रूट टू आयोटा, और डिनोमिनेटर में क्या आ गया, root two into two root two क्या हो जाएगा, टू, और आयोटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, इस आयोटा स्क्वायर, तो क्या आ जाएगा माइनस वन, ये डायरेक्ट लिख दिया हमने, ठीक है। अब ये आपका आंसर आ गया minus seven upon two root two iota. Standard form में लिखना है तो ए पार्ट तो है ही नहीं, सिर्फ आयोटा वाला पार्ट है, तो zero minus seven upon two root two iota. Clear है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम समझेंगे Argand plane and polar representation, ठीक है। तो बच्चों हम सिंपली आपको बता देते हैं आर्गेंड प्लेन कुछ नहीं है, जिस तरीके का आप इस तरीके से क्लास टेंथ तक पढ़ते थे ना कार्टेशियन प्लेन, जिसमें एक एक्स एक्सेस होती थी और एक वाई एक्सेस होती थी, जिसमें हम कोऑर्डिनेट्स को प्लॉट करते थे। तो यहाँ पर जब हम Complex number को प्लॉट करने लगते हैं एक्स एक्सेस वाई एक्सेस का यूज करके, तो उसको बोलते हैं आर्गेंड। बट वहां पर ये जो एक्स एक्सेस होती है उसका नाम क्या हो जाता है, रियल एक्सेस, और वाई एक्सेस जो होती है इसका नाम हो जाता है इमेजिनरी। कैसे, इसको हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर complex number z equals to a plus iota b can be represented by a unique point P A comma B. Let suppose यहाँ पर एक पॉइंट है आपका कोऑर्डिनेट में, P A comma B लिख दिया हमने, ठीक है। In the Cartesian refer to a pair of rectangular axis. A purely real number a that is a plus zero iota is represented by the point a comma zero on the x axis. Therefore x axis is called the real axis. देखिए यदि हम सिर्फ एक्स एक्सिस पर देखोगे बच्चों, ये हमने बना दिया, आपके लिए। तो एक्स एक्सिस पर जो भी पॉइंट होगा बच्चों वो क्या होगा, ए कॉमा जीरो के फॉर्म में होगा, है ना, A comma zero, B comma zero, C comma zero, यानी एक्स एक्सिस वाला पॉइंट तो होगा, बट I वाला वाई वाला क्या हो जाएगा, जीरो। तो जब इस तरीके का फॉर्म हो गया ना, इसमें इमेजिनरी पार्ट तो आ ही नहीं रहा। देखिए यदि स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे आप, यदि लेट सपोज आपने एक पॉइंट लिया थ्री कॉमा जीरो, तो पहला जो पॉइंट है वो रियल रियल पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है तो रियल हो गया, और दूसरा जो पार्ट है वो इमेजिनरी पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है यानी बी की वैल्यू, तो क्या हो गया थ्री प्लस जीरो आयोटा। अब आप देख सकते हैं कि आयोटा का जो पार्ट है वो क्या हो गया, जीरो। तो जब आयोटा के पार्ट जीरो हो तो एक्सिस क्या हो जाएगी, रियल एक्सिस, ठीक है। इसी तरीके से जब वाई एक्सिस पे देखेंगे बच्चों पॉइंट, तो इस पे क्या होते हैं पॉइंट, जीरो कॉमा वन, ठीक है, zero comma two, zero comma three. यहाँ देखिए हम ग्राफ पर दिखा देते हैं आपको, यहाँ देखिए जैसे ये पॉइंट दिख रहा है तो ये क्या हो जाएगा, जीरो कॉमा वन, ये हो जाएगा जीरो कॉमा टू, ये हो जाएगा zero comma three and so on, ठीक है। इस तरीके से जीरो कॉमा फोर, तो इसमें हम देख रहे हैं कि एक्स एक्सिस वाला जो पार्ट है वो जीरो हो गया, सिर्फ इमेजिनरी पार्ट बच जा रहा है, इसलिए इस एक्सिस को हम क्या बोलेंगे, इमेजिनरी एक्सिस। क्लियर है, ठीक है। ये इसका डायग्राम हो गया आर्गेंड, इसको हम क्या बोलेंगे, आर्गेंड डायग्राम। अब देखिए जैसे एक पॉइंट आपको दिख रहा है यहाँ पे, हम कुछ पॉइंट भी यहाँ दिख रहा है उसको हम बता देते हैं, एक मिनट इसको इरेज कर लें। हाँ, अब यहाँ देखिए बच्चों ध्यान से, जैसे आपको ये पॉइंट दिखाई दे रहा है, इस पॉइंट को रीड करना है, तो एक्स एक्सिस पर कितना पॉइंट दिया है, ये कुछ समथिंग दिया है, ठीक है, ए, और यहाँ पर क्या दिया है, बी, तो इसको क्या हो जाएगा, ये ए प्लस बी आई। ये वाला पॉइंट देखिए एक्स एक्सिस पर कितना पॉइंट दिया ये थ्री, और वाई एक्सिस पर कितना है टू, तो इसको कैसे रीड करेंगे, थ्री प्लस टू आयोटा। क्लियर है। और इस डायग्राम को बोलेंगे आर्गेंड डायग्राम। इतना क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ऐसे ही आपने क्लास टेन में पढ़ा हुआ था कि दो एक्सिस जब इंटरसेक्ट करती हैं तो उनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है, ठीक है, उनका जो ये इंटरसेक्शन पॉइंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, ओरिजिन। बट यहाँ पर क्या बोलेंगे, Complex number है, the intersection of two axis is called zero complex number, क्योंकि वहां पर रियल पार्ट भी जीरो है, कॉम्प्लेक्स पार्ट भी, इमेजिनरी पार्ट भी जीरो है, ठीक है। और ये हमने सीख लिया कि representation of complex number as point in that plane is known as Argand diagram. और वो प्लेन जो Complex number शो कर रहा है उसको हम आर्गेंड प्लेन भी बोलते हैं बच्चों, या फिर गॉसियन प्लेन, ठीक है। तो ये तो आपको अच्छे से क्लियर हो गया है, ये हमने सीख लिया। आगे बढ़ते हैं।
अब ये देखिए representation of modulus of Z on Argand plane, modulus हमने सीखा था रूट के अंदर, ठीक है। तो ये देखिए ये वाला पार्ट क्या है आपका जीरो जीरो, और ये वाला suppose P x comma Y, तो इसका मॉडुलस निकालना है तो सिंपल ज्वाइन कर दीजिए। और डिस्टेंस फॉर्मूला का जो फॉर्मूला था ना, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, तो बस वही फॉर्मूला लगा। अब यहाँ पे जीरो है तो एक्स माइनस जीरो का होल स्क्वायर क्या होगा, x square, y minus zero का होल स्क्वायर क्या होगा, वाई स्क्वायर। तो ये इस तरीके का क्या हो गया, मॉडुलस ऑफ जेड, ठीक है। ये बस आपको सीखना है कि रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, कुछ ज्यादा खास नहीं है as per new syllabus. Then representation of conjugate, तो कंजुगेट में आपने ध्यान दिया होगा कि कंजुगेट क्या है। यदि आपके पास let suppose z equals to x plus iota y एक नंबर है, तो कंजुगेट में क्या हो जाता है, सिर्फ साइन चेंज हो जाता है, प्लस का माइनस, ये देखिए, ठीक है। तो यदि देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये पी एक्स कॉमा वाई है, तो यहाँ पर ये जो एक्स एक्सिस है, रियल एक्सिस है, ये एक मिरर का काम कर रही है, तो इसकी जो इमेज बनेगी, ठीक है, ये कंजुगेट वो कहाँ होगा, फोर्थ वाले क्वाड्रेंट, फर्स्ट का फोर्थ क्वाड्रेंट में आ जाएगा। और सिर्फ चेंज क्या होगा, साइन किसका, वाई वाले का, ठीक है, बी वाले पार्ट का, तो क्या हो गया, माइनस वाई, ठीक है। और इसी तरीके से बच्चों यदि पॉइंट लेट सपोज यहाँ होता तो यहाँ पर आ जाता, ठीक है, जब एक्स एक्सिस रेफरेंस है तो। चलिए, तो ये एक प्रकार का मिरर इमेज ही है। So that's all for the, that's all for today, ठीक है। Thank you all for watching this wonderful video, और आई होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। इतना सुंदर presentation के साथ हमने कोशिश की आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने की। तो यदि आपको अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, शेयर करना चाहें तो कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, और हम कोशिश करेंगे आगे और भी complete one shot video class 11 के और ट्वेल्थ के प्रेजेंट कर सके, ठीक है। चलिए, ओके, थैंक यू।